आज हम करेंगे Income Tax का section 288A and 288B। ये दोनों ही सेक्शंस rounding off की बात करते हैं। 288 बात करता है rounding off of taxable income, कि हमें किस तरीके से जो हमारी टैक्सेबल इनकम निकल के आती है हमें उस तरीके को उसको राउंड ऑफ करना होता है। और 288B बात करता है rounding off of tax payable, यानी कि हमें जो tax liability अराइज होती है हमें उसको किस तरीके से राउंड ऑफ करना होता है। तो दोनों ही सेक्शन rounding off के हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले बात करते हैं section 288A जो है rounding off of total income. So as per section 288A, total income computed in accordance with the provisions of income tax law shall be rounded off to the nearest multiple of 10. यानी कि section 288A के अकॉर्डिंग जो भी हमारी total income as per income tax provisions calculate होती है हमें उसे नियरेस्ट मल्टीपल 10 में राउंड ऑफ करना होता है, यानी कि हमें 10 रुपी के मल्टीपल में उसको राउंड ऑफ करना होता है। टोटल इनकम आप सबको पता है कि what is a total income. तो जो भी हमारे 5 हेड्स ऑफ इनकम निकल के आते हैं उनसे टोटल जो भी इनकम आती है हमें उनको एडअप करना होता है। फिर हम क्लबिंग प्रोविजन अप्लाई करते हैं कि जो माइनर की इनकम है या स्पाउस की इनकम है तो उन सबको एडअप करने के बाद set off and carry forward के प्रोविजंस लगाने के बाद हमें ग्रोस टोटल इनकम मिलती है। और जीटीआई में से जब हमारे जो डिडक्शंस है चैप्टर सिक्स ए की उसको लेस करने के बाद जो हमारे पास टोटल इनकम आती है, यानी कि जिसके ऊपर अब हमें tax liability कैलकुलेट करनी है, तो फाइनली उस टोटल इनकम को हम किस तरीके से राउंड ऑफ करेंगे अब हम वो सीखते हैं। तो इसको मैंने स्टेप्स में कुछ डिवाइड किया है। First, any part of rupee consisting of any paisa should be ignored. यानी कि उसने बोला कि अगर आपकी जो टोटल इनकम आई है उसमें कोई भी पैसे का अमाउंट है, फॉर एग्जाम्पल 99 पैसा, 43 पैसा, 50 पैसा, तो यानी कि अगर आपको टोटल इनकम में कुछ भी पैसा नजर आ रहे हैं तो आपको उसको इग्नोर करना है। तो in the first step we ignore the paisa amount. Second step, after ignoring paisa if such amount is not a multiple of 10। अब देखिए पैसे को इग्नोर करने के बाद अभी भी अगर हमारा अमाउंट जो है टोटल इनकम जो है वो मल्टीपल 10 में नहीं है, यानी कि 40, 50, 30 ऐसे अगर लास्ट में नहीं है तो हमें उसके लास्ट फिगर को देखना है। अगर तो हमारा लास्ट फिगर 5 और उससे ज्यादा है तो फॉर एग्जाम्पल 45, 46, 47, तो अगर इस तरीके से हमारी इनकम है तो हमें उसको इंक्रीज करना है हायर मल्टीपल में। तो फॉर एग्जाम्पल 45 रुपी है लास्ट में तो हम उसे 50 कर लेंगे, 67 रुपी है तो हम उसे 70 कर लेंगे। तो यानी कि अगर हमारा लास्ट डिजिट जो है टोटल इनकम का वो 5 या उससे ज्यादा है तो हम उसे इंक्रीज अमाउंट में ले जाएंगे 10 के मल्टीपल में। सिमिलरली अगर हमारा जो टोटल इनकम है वो 4 और उससे कम है, यानी कि लास्ट में अगर डिजिट क्या है वन टू थ्री फोर, तो हम उसे लोअर मल्टीपल ऑफ टेन में राउंड ऑफ करेंगे। तो फॉर एग्जाम्पल लास्ट में अगर फोर्टी थ्री दिख रहा है तो हम उसे फोर्टी में राउंड ऑफ कर देंगे। सिमिलरली हमें लास्ट में सिक्सटी टू दिख रहा है तो हम उसे सिक्सटी में राउंड ऑफ कर देंगे। तो हमें लोअर मल्टीपल में उसको राउंड ऑफ कर देना है और जो भी हमारा अमाउंट निकल कर आएगा वो हमारी टोटल इनकम हो जाएगी। तो चलिए इसकी बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए इसको एग्जाम्पल से देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है कि जो हमारी टोटल इनकम है that is two lakh fifty two thousand eight forty four rupee ninety nine paisa. तो यानी कि यहाँ पे नाइन्टी नाइन पैसा है। तो फर्स्ट स्टेप में हमें क्या करना था कि जो भी हमारा नाइन्टी नाइन पैसा है हमें उसको इग्नोर करना है। तो नाइन्टी नाइन पैसा को मैं इग्नोर कर दूंगी तो मेरे पास क्या अमाउंट आ जाएगा two five two eight double four. अब मुझे इसको राउंड ऑफ करना है। अब देखिए लास्ट डिजिट क्या है, लास्ट डिजिट है हमारे पास फोर। तो क्योंकि ये फाइव से कम है तो हमें इसे लोअर मल्टीपल में राउंड ऑफ करना पड़ेगा। तो हम लास्ट में जो फोर्टी फोर है हम उसे राउंड ऑफ कैसे कर देंगे, फोर्टी। तो हमारा जो टोटल इनकम निकल कर आएगी वो क्या हो जाएगी, two five two eight four zero. तो ये हमारी टोटल इनकम हो जाएगी और अब हम इसके ऊपर टैक्स कैलकुलेट करेंगे। तो मान लेते हैं कि अगर हमारी टोटल इनकम होती two five two eight four five, तो लास्ट में फाइव हो गया है। तो अगर लास्ट डिजिट जो है हमारा फाइव या उससे ज़्यादा है तो इन दैट केस हम उसे हायर मल्टीपल ऑफ टेन में कन्वर्ट करेंगे। तो हमारा टोटल इनकम क्या हो जाएगी, two five two eight five zero. तो यानी कि अब हमारे पास फाइव जीरो हमारी टोटल इनकम हो जाएगी। तो ये वे है जिस तरीके से हम लोग अपनी टोटल इनकम को राउंड ऑफ करेंगे। तो सबसे पहला जो भी पैसा है आप उसको इग्नोर कीजिए। इग्नोर करने के बाद हमें लास्ट डिजिट को देखना है। अगर तो वो वन टू थ्री फोर है लास्ट डिजिट तो लोअर मल्टीपल में जाएंगे टेन रुपी के, और अगर वो five six seven eight nine है तो फिर हम हायर मल्टीपल पे जाएंगे टेन रुपी के। अब देखिए यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल लिए हैं। तो जैसे फर्स्ट है two five five six point nine eight, तो पहले पॉइंट नाइन एट को इग्नोर कर देंगे और फिर जो लास्ट में हमारा डिजिट क्योंकि ये फाइव से बड़ा है, लास्ट में है फाइव सिक्स, अब सिक्स जो है वो फाइव से बड़ा है तो हम इसे क्या करेंगे, हायर मल्टीपल में इंक्रीज कर देंगे। तो फिफ्टी सिक्स का जगह लास्ट में क्या हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा। सेकेंड एग्जाम्पल है two five eight nine point two three, तो टू थ्री को इग्नोर करेंगे एंड लास्ट में नाइन है यानी कि फाइव से बड़ा है तो हम इसे हायर मल्टीपल में राउंड ऑफ करेंगे। तो एटी नाइन को राउंड ऑफ करेंगे तो हो जाएगा नाइन्टी, तो हो जाएगा टू फाइव नाइन जीरो। थर्ड है two one nine nine point one zero, तो पॉइंट वन जीरो को इग्नोर करेंगे, लास्ट में नाइन है तो हम इसे हायर मल्टीपल में राउंड ऑफ करेंगे तो नाइन्टी नाइन की जगह हो जाएगा हंड्रेड, तो हो जाएगा टू वन नाइन नाइन की जगह हो जाएगा ट्वेंटी टू हंड्रेड।
लास्ट एग्जाम्पल है 2341.12। तो पहले 1 2 को इग्नोर कर देंगे, उसके बाद लास्ट में 1 डिजिट है तो 1 को हम लोअर मल्टीपल में राउंड ऑफ करेंगे, तो 4 1 की जगह लास्ट में क्या हो जाएगा 4 0, तो आंसर वुड बी 2340। तो इस तरीके से हमें अपनी जितनी भी इनकम्स आएंगी उनको राउंड ऑफ करना है, पहले इग्नोर करना है पैसा को एंड देन लास्ट डिजिट के अकॉर्डिंग हम उसे लोअर या हायर मल्टीपल में राउंड ऑफ करेंगे। अब बात करते हैं सेक्शन 288B जो है rounding off of tax liability, यानी कि जो भी हमें टैक्स गवर्नमेंट को पे करना होता है या फिर हमें रिफंड लेना होता है, हम उसे किस तरीके से राउंड ऑफ करेंगे। तो as per section 288B tax payable by the tax payer shall be rounded off to the nearest multiple of 10। तो सेम प्रोसेस है कि अगर हमें सबसे पहले पैसा गिवन है तो हम पैसे को इग्नोर करेंगे और फिर हम लास्ट डिजिट को ध्यान देंगे। If last digit is 5 और मोर तो हम उसे हायर मल्टीपल ऑफ 10 में इंक्रीज करेंगे, और अगर लास्ट डिजिट है 1 2 3 4 तो हम उसे लोअर मल्टीपल ऑफ 10 में डिक्रीज कर देंगे। तो सेम प्रोसेस है, जिस तरीके से हमने टोटल इनकम को राउंड ऑफ किया, सिमिलरली हम अपनी टैक्स लाइबिलिटी को भी राउंड ऑफ करेंगे। बट यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है कि what is the meaning of tax liability. जैसे टोटल इनकम में क्या था कि हमने पहले सारी हेड से टोटल इनकम कैलकुलेट करी, उसके बाद हमने उसमें क्लबिंग प्रोविजंस लगाए, set off and carry forward किया, फिर हमें जीटीआई मिला, जीटीआई में से हमने अपनी डिडक्शंस को लेस किया एंड जो इनकम हमें आई हमें उसको राउंड ऑफ करना होता है। सिमिलरली टैक्स लाइबिलिटी में भी हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमारी टोटल इनकम के ऊपर टैक्स लाइबिलिटी निकलेगी। उस टैक्स लाइबिलिटी में से अगर हमने कोई टीडीएस पे किया है तो उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, फिर अगर हमने टीसीएस पे किया है तो वो भी सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, फिर अगर हमने एडवांस टैक्स ऑलरेडी, अ, डिपॉजिट किया हुआ है गवर्नमेंट को तो वो भी सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो हमें निकलेगी नेट टैक्स लाइबिलिटी। इसमें से अगर हमें कोई सरचार्ज हमारे ऊपर एप्लीकेबल है, अगर हमारी टोटल इनकम एक पर्टिकुलर लिमिट से ज़्यादा होती है तो हमारे ऊपर सरचार्ज रेट एप्लीकेबल हो जाते हैं। तो अगर हमें सरचार्ज भी पे करना है तो वो ऐड हो जाएगा और जो आएगा उसमें हम ऐड कर देंगे cess at the rate of 4%। तो उसको करने के बाद जो हमारी लाइबिलिटी निकलेगी टैक्स लाइबिलिटी यानी फिर टैक्स पेबल, हमें उसको राउंड ऑफ करना है। तो यानी कि हमें सारी स्टेजेस पे राउंड ऑफ नहीं करना, हमें जो लास्ट अमाउंट आएगा जिसको हमें एग्जैक्ट गवर्नमेंट को पे करना है उसके ऊपर हमें अपना राउंडिंग ऑफ का प्रोविजन लगाना है। एवरी स्टेज ऑफ कैलकुलेशन पे हमें राउंड ऑफ नहीं करना। तो राउंड ऑफ सिर्फ एक ही बार करेंगे, वो भी बिल्कुल एंड में, जब सारी लाइबिलिटीज हमारी बिल्कुल कैलकुलेट हो जाएगी कि नेट टैक्स अब हमें कितना गवर्नमेंट को पे करना है, उसको हम राउंड ऑफ करेंगे। So this was all about rounding off of total income and tax liability.